Hello friends, good morning. आज हम चलते हैं अपने संस्कृत बुक के इलेवेंथ Chapter Savitri Bai Phule chapter पर। इस Chapter के अंदर जो सावित्री बाई फुले हैं, जो कि हमें शिक्षा के बारे में बताती है। शिक्षा हमारा अधिकार है। हमारे समाज में कई समुदाय इससे लंबे समय तक वंचित रहे हैं। मतलब अभी भी, आज भी ऐसे कई समाज में ऐसे कई समुदाय हैं जहाँ पर शिक्षा का इतना प्रचार प्रसार नहीं है। उन्हें इस अधिकार को पाने के लिए लंबा संघर्ष करना पड़ा है। लड़कियों को तो और ज़्यादा विरोध अवरोध झेलना पड़ता रहा है। प्रस्तुत पाठ इस संघर्ष का नेतृत्व करने वाली प्रातः स्मरणीय एवं अनुकरणीय महिला शिरोमणि सावित्री बाई फुले के योगदान पर केंद्रित है। तो फ्रेंड्स, इस Chapter को स्टार्ट करने से पहले जैसे हम हर बार चलते हैं अपने शब्दार्थों के ऊपर चलते हैं, और शब्दार्थ हैं आपके आदाय। आदाय का अर्थ होता है लेकर। प्रस्तर खंडान का अर्थ होता है प्रस्तर के टुकड़ों को यानी पत्थर के टुकड़ों को। सविनोदम हंसी मजाक के साथ। आलपंती बात करती हुई। अजायत का अर्थ होता है पैदा हुई। अभिहितों का अर्थ होता है कहे गए हैं। परिणीता का अर्थ होता है ब्याही गई। अस्पृश्यता का अर्थ होता है छुआछूत के कारण। प्रारब्ध का अर्थ होता है आरंभ किया। निराकरणाय का अर्थ होता है दूर करने के लिए या निराकरण करने के लिए। रूढ़ों का अर्थ होता है रूढ़ी या रिवाज, पुरानी परंपराएं। क्षीण वस्त्रावता का अर्थ होता है पुराने फटे पुराने चिथड़े वस्त्रों को धारण करती हुई। पातुम का अर्थ होता है पीने के लिए। सोढुम का अर्थ होता है सहने में। उत्पीड़िता नाम का अर्थ होता है सताए हुए को। अश्रंतम का अर्थ होता है बिना थके हुए। महीयते बढ़ चढ़ कर हैं। और गहना अवबोधाय का अर्थ होता है गहराई से समझने के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं अपने Chapter के ऊपर। ऊपरी निर्मित चित्र पश्यते, कि ऊपर जो चित्र आपको दिया गया है इस चित्र को देखिए। इदम चित्रम कस्याचित पाठशालाएं वर्तते, कि यह चित्र किसी पाठशाला का है, किसी पाठशाला का है। इयम सामान्य पाठशाला नास्ति, यह कोई सामान्य पाठशाला नहीं है। इयमस्ति महाराष्ट्रस्य प्रथमा कन्या पाठशाला, कि यह महाराष्ट्र की प्रथम कन्या पाठशाला है। एका शिक्षिका गृहात् पुस्तकानि आदाय चलति, कि इसमें शिक्षिका, इसमें एक शिक्षिका जो है वो घर से अपने पुस्तकों को लेकर चलती है। मार्गे कश्चित् तस्या उपरि धूलिं कश्चित् च प्रस्तरखंडान क्षिपति, कि इसके अंदर क्या होता है कि मार्ग में यानी रास्ते में कश्चित यानी कोई, तस्या यानी उसके ऊपर धूल की और कुछ उसके ऊपर प्रस्तर खंडान करता है पत्थरों के, तो रास्ते में उसके ऊपर कोई धूल और कोई पत्थर के टुकड़ों को फेंकता है। क्षिपति का अर्थ होता है फेंकता है। परम सा स दृढ़ निश्चयात न विचलंती, परंतु उसका दृढ़ निश्चय विचलित नहीं होता है, मतलब उसका अपना खुद का जो दृढ़ निश्चय है वो विचलित नहीं होता है। स्वविद्यालय कन्या भी सविनोदम आलपंती सा अध्यापने संलग्ना भवति। स्वविद्यालय यानी अपने विद्यालय में, कन्या भी यानी कन्याओं के साथ या जो दूसरी जो छात्राएं हैं उनके साथ, बालिकाओं के साथ हंसी मजाक करती हुई, सविनोदम का अर्थ होता है हंसी मजाक करती हुई, बात करती हुई, आलपंती का अर्थ होता है बात करती हुई।
वह अध्यापन कार्य में संलग्न है, यानी कि वह अपने विद्यालय में जो बालिकाएं हैं उनके साथ हंसी मजाक से बात करती हुई अपने अध्यापन कार्य में संलग्न रहती है। अपि तस्या स्वकीयम अध्ययनमपि सह प्रचलति। तस्या यानी उसका भी, जो वो जो बच्ची है जिसके बारे में बात की, की, की जा रही है, तो इसमें कहता है कि जो शिक्षिका है तस्या स्वकीयम अध्ययनमपि सह प्रचलति। और इसके अंदर ये कहा गया है कि तस्या यानी उसकी भी, उसकी मतलब जो शिक्षिका है उस शिक्षिका की भी स्वकीयम अध्ययनमपि, स्वकीयम यानी उसका स्वयं का अध्ययन भी साथ ही चलता है, मतलब वो खुद भी वहाँ पर अध्ययन करती है और जो दूसरी जो बालिकाएं हैं, छात्राएं हैं, उन्हें भी अध्यापन अध्यापन करवाती है। केयम महिला, ये महिला कौन है? अपि यूयमिमा महिला जानीत, क्या तुम इस महिला को जानते हो? इयमेव महाराष्ट्रस्य प्रथमा महिला शिक्षिका सावित्रीबाई फुले नाम ध्येया, कि यह महाराष्ट्र की प्रथम महिला शिक्षिका सावित्रीबाई फुले नाम, नाम ध्येया का अर्थ होता है नामक, कि यह महाराष्ट्र की प्रथम महिला शिक्षिका जिसका नाम सावित्रीबाई फुले है नामक महिला है। ठीक है, अब दूसरे पैराग्राफ में बताया गया है जनवरी मासस्य तृतीय दिवसे, जनवरी महीने की तीसरी तारीख को यानी कि तीन जनवरी सन, सन कितना दिया हुआ है अठारह सौ इकतीस, जनवरी मासस्य तृतीय दिवसे अठारह सौ इकतीस तमे ख्रीस्ताब्दे महाराष्ट्रस्य नायगांव नामनी स्थाने सावित्री अजायत, कि जनवरी महीने की तीन तारीख को यानी तीन जनवरी सन 1831 को महाराष्ट्र के नायगांव में, नायगांव का नाम है एक, तो नायगांव नामक स्थान पर सावित्री का जन्म हुआ। तस्या माता लक्ष्मीबाई पिता च खंडोजी इति अभिहितो, कि उसकी माता का नाम लक्ष्मीबाई और पिता का नाम खंडोजी, यानी उसकी माता लक्ष्मीबाई और पिता खंडोजी कहे गए थे। नौ वर्ष देशिया, नौ वर्ष की आयु के अंदर यानी नौ वर्ष की स ज्योतिबा फुले महोदयन परिणीता, कि नौ वर्ष की आयु में जब वह नौ वर्ष की आयु वाली जो सावित्रीबाई फुले थी उसका ज्योतिबा फुले महोदय से, जो ज्योतिबा फुले महोदय से था उनके साथ वो ब्याही गई, अर्थात उनका विवाह हुआ। परिणीता का अर्थ होता है विवाह होना। सोअपि तदानी त्रयोवर्ष त्रयोदश वर्ष कल्प एव आसीत, और उस समय वह भी त्रयोदश वर्ष कल्प का अर्थ होता है तेरह वर्ष का, कि उस समय वह भी तेरह वर्ष का ही था। मतलब जो ज्योतिबा फुले हैं वो तेरह वर्ष के थे और नौ वर्ष की कौन थी, जो सावित्रीबाई फुले थी वो नौ वर्ष की थी। यतो ही स स्त्री शिक्षाया प्रबल समर्थक आसीत, और क्योंकि वह स्त्री शिक्षा के प्रबल समर्थक थे, प्रबल समर्थक यानी कि वो स्त्री शिक्षा के हमेशा पक्षधर रहे थे, अतः सावित्र्या मनसी स्थिता अध्ययन अभिलाषा उत्साह प्राप्तवती, इसलिए क्योंकि वह जिनके साथ वो ब्याही गई थी जो ज्योतिबा फुले थे वो स्त्री शिक्षा के प्रबल समर्थक थे, और इसीलिए सावित्री के मन में स्थित जो अध्ययन की अभिलाषा थी वो प्रवाहित होने लगी, वो और भी ज़्यादा बढ़ने लगी। इतम इतः परम सा साग्रहम आंग्ल भाषाया अपि अध्ययनम कृतवती, और इसके बाद जब उन्होंने अपना अध्ययन पूर्ण कर लिया उसके बाद उन्होंने साग्रहम, साग्रहम का अर्थ होता आग्रह पूर्वक, आंग्ल भाषा यानी अंग्रेजी भाषा का भी अध्ययन किया, कृतवती यानी किया, और इसके बाद उन्होंने आग्रह पूर्वक अंग्रेजी भाषा का भी अध्ययन किया।
1848 यानी 1848 तमे ख्रीस्ताब्दे पुणे नगरे सावित्री ज्योतिबा महोदयेन सह कन्यानां कृते प्रदेशस्य प्रथम विद्यालयम् आरभत। इसका मतलब हुआ कि सन 1848 में जो पूना नगर है, पूना नगर मतलब जो पूना सिटी है, उस पूना नगर में सावित्री ने, मतलब जो सावित्री बाई फुले उसने ज्योतिबा महोदय के साथ, ज्योतिबा महोदय जो कि उनके पति थे, ज्योतिबा महोदय के साथ मिलकर कन्या नाम यानी कन्याओं के लिए प्रदेश का प्रथम विद्यालय आरंभ किया। आरंभ का मतलब होता है शुरुआत की, कि 1848 में ईस्वी में पूना नगर में सावित्री और ज्योतिबा फुले ने कन्याओं के लिए प्रथम विद्यालय जो कि प्रदेश का प्रथम विद्यालय था उसको आरंभ किया। तदानी सा केवलम सप्तदश वर्षीया आसीत, तब वह केवल सत्रह वर्ष की आयु की थी, तब वह केवल सत्रह वर्ष की थी। 1851 यानी अठारह सौ इक्यावन में तमे ख्रीस्ताब्दे अस्पृश्यतावाद तिरस्कृतस्य समुदायस्य बालिकानां कृते पृथक्तया तया अपरा विद्यालय प्रारब्ध है। इसका अर्थ ये हुआ कि अठारह सौ इक्यावन में जो ईस्वी थी, अठारह सौ इक्यावन ख्रीस्ताब्द का मतलब ईस्वी में अस्पृश्यवाद, अस्पृश्यवाद का मतलब जो छुआछूत है और तिरस्कृत का मतलब होता है तिरस्कृत समुदाय से मतलब समुदाय की छुआछूत के कारण तिरस्कृत समु तिरस्कृत समुदाय की जो बालिकाएं थी उनके लिए पृथकतया, पृथकतया मतलब अलग से, तया अपरा विद्यालय प्रारंभ, अपरा का मतलब होता है दूसरा, तो उनके लिए अलग से दूसरा विद्यालय जो है शुरुआत की गई या प्रारंभ किया गया। किसके लिए? अठारह सौ इक्यावन में अस्पृश्यता यानी छुआछूत के कारण जो तिरस्कृत समुदाय की जो बालिकाएं थी उनके लिए अलग से दूसरा विद्यालय जो है उसको शुरुआत किया गया। सामाजिक कुरीतीनां सावित्री मुखरम विरोधम अकरोत्। सामाजिक कुरीतियों का भी जो सावित्री है उसने मुखर विरोध किया। मुखर मतलब काफ़ी जोर शोर से उनका विरोध किया गया सावित्री के द्वारा, सावित्रीबाई फुले के द्वारा सामाजिक कुरीतियों का भी विरोध किया गया। विधवानां शिरोमुंडनस्य निराकरणाय सा साक्षात नापितः मिलित्वा। नापिता का मतलब होता है नाई, ना विधवा नाम का मतलब होता है विधवा महिलाओं के लिए जो शिरोमुंडनस्य मतलब सिर मुंडन की जो प्रथा थी उसके निराकरण के लिए, उसको दूर करने के लिए वह नाइयों से भी मिली। नापिता मतलब नाई, नाइयों से भी मिली। फलतः केचन नापिता अस्य रूढ़ो सहभागिताम अत्यजन। और उसके परिणाम स्वरूप क्या हुआ, फलस्वरूप केचन नापिता यानी कुछ नाइयों ने इस रूढ़ी में उनका साथ देना या उनमें उनकी सहभागिता जो होती थी इस रूढ़िवादी परंपरा के अंदर, तो उस परंपरा को उन्होंने छोड़ दिया, इस रूढ़ी में उन्होंने साथ देना छोड़ दिया। एकदा सावित्र्या मार्गे दृष्ट है, एक बार सावित्री जिसने मार्ग में देखा, मार्ग में यानी रास्ते में देखा, यत कूपम निक्षा कि कुएं के निकट, कूपम यानी कुआं और निक्षा यानी निकट, कि कुएं के निकट क्षीण वस्त्रावता की फटे पुराने वस्त्र पहने हुए, तथा कथिता निम्न जातियाँ, निम्न जाति की काश्चित यानी कुछ, नारियाँ यानी महिलाएं, नारी या स्त्रियां भी कह सकते हैं, जलम पातुम याचनते, इसमें जल पीने के लिए याचना कर रही थी। कि एक बार उसने जो सावित्री उसने रास्ते में देखा, मार्ग में देखा कि कुएं के निकट कुछ जो क्षीण वस्त्र पहने हुए थी यानी फटे पुराने वस्त्र पहने हुए थी और तथाकथित निम्न जाति की जो कुछ नारियां, कुछ स्त्रियां थी, वो जल पीने के लिए याचना कर रही थी। उच्च वर्गीय उपहासम कृतवन्ते, और उच्च वर्ग के जो लोग थे वो उनका उपहास करते हुए, उनका मजाक बनाते हुए, कूपात जलोद्धरणम अवार्यन, उन्होंने कुएं से जल निकालने के लिए, जलोद्धरणम का मतलब होता है कुएं से जल निकालने के लिए, तो कूपात जलोद्धरणम अवार्यन, अवार्यन का मतलब होता है मना करना, कि उन्होंने उच्च वर्ग के जो लोग थे वो उनका उपहास कर रहे थे और उन्होंने कुएं से जल निकालने के लिए उन्हें मना कर दिया, मना कर रहे थे। सावित्री एतत् अपमानम सोढुम न शक्नोत्, सावित्री इस अपमान को सहन करने में समर्थ नहीं थी, इस अपमान को सहन नहीं कर सकी। और सा ता स्त्रिय निज गृहे नीतवती, और वह उन स्त्रियों को अपने खुद के घर, निज गृह का मतलब अपने खुद के घर लेकर गई, अपने घर ले गई। तड़ागह दृश्यता, और तड़ाग दिखाकर, तालाब दिखाकर, जो तालाब उनके घर में बना हुआ था उस तालाब को दिखलाकर, अकथयत यानी कहा उसने, च यत यथेष्टम जलम नयत, कि इसमें से इच्छा अनुसार जितना आप चाहो उतना इच्छा अनुसार जल ले जाओ। ये उन्होंने अपने खुद के घर का तालाब दिखाते हुए उनसे कहा। सार्वजनिको अयम तड़ाग, यह तालाब सार्वजनिक है। सार्वजनिक का मतलब होता है कि जिस प्रॉपर्टी पर, जिस कुएं, तालाब, नदी, नहर जिस जो कि सार्वजनिक होती है, मतलब उस पर सभी का अधिकार होता है। अस्मात् जल ग्रहणे नास्ति जाति बंधनम, इस कुएं से जल ग्रहण करने में कोई जाति बंधन नहीं है, कोई भी जाति का बंधन नहीं है। तया मनुष्याणाम समानताया स्वतंत्र स्वतंत्रतायाश्च पक्ष सर्वदा सर्वथा समर्थित है, और उसके द्वारा मनुष्यों की समानता और स्वतंत्रता के पक्ष में हमेशा सभी प्रकार से समर्थन किया गया, मतलब वो हमेशा से सभी प्रकार से मनुष्यों की समानता और स्वतंत्रता के पक्ष में रहती थी, समानता और स्वतंत्रता का पक्ष ही देती थी। महिला सेवा मंडल, शिशु हत्या प्रतिबंध प्रतिबंधक गृहम इत्यादीना संस्थाना स्थापनाया फुले दंपतो अवदानम महत्वपूर्णम। महिला सेवा मंडल और शिशु हत्या प्रतिबंधक गृह, ये दो ऐसी संस्थाएं थी, संस्था नाम का मतलब ऐसी संस्थाएं थी जिनकी स्थापना करने में फुले दंपति का योगदान जो है, अवदानम का मतलब होता है योगदान, तो इनका योगदान जो है वो महत्वपूर्ण रहा। सत्यशोधक मंडलस्य, सत्यशोधक मंडल की गतिविधियों यानी गतिविधियों में भी जो सावित्री थी अतीव सक्रिय आसीत, वो अत्यधिक सक्रिय रहती थी। सत्यशोधक मंडल की जो गतिविधियां होती थी उसमें भी सावित्री सक्रिय भूमिका निभाती थी, मतलब हमेशा एक्टिव रहती थी। अस्य मंडलस्य उद्देश्यम आसीत, और इस मंडल का उद्देश्य था उत्पीड़ितानां समुदायानां स्वाधिकारान प्रति जागरणम इति, कि उत्पीड़ित समुदाय के जो लोग हैं, जो कि सताए हुए समुदाय के जो लोग हैं उनको उनके अधिकारों के बारे में, स्वाधिकारान का मतलब होता है अपने अधिकारों के बारे में जागृत करना या जगाना, जागरण का मतलब होता है जागृत करना। कि इस सत्यशोधक मंडल का जो समुदाय का जो कि उद्देश्य था वो ये था कि जो उत्पीड़ित समुदाय के जो लोग थे, जो सताए गए समुदाय के जो लोग थे, उनको उनके अधिकारों के प्रति जागरूक करना। सावित्री अनेका संस्था प्रशासन कौशलेन संचालितवती। जो सावित्री थी उसने अनेक संस्थाओं के प्रशासन कौशल, प्रशासनिक कौशल का भी संचालन किया था, मतलब अनेक संस्थाओं में भी प्रशासन कार्य किया था। दुर्भिक्ष काले प्लेग काले च सा पीड़िता जनानाम अशांतम अवरित अविरतम अविरतम च सेवाम अकरोत्। इसके अंदर दुर्भिक्ष काले, दुर्भिक्ष काले का मतलब होता है अकाल के समय, और प्लेग काले का मतलब जो प्लेग नाम की महामारी फैली थी, तो प्लेग नाम की बीमारी फैली थी। तो दुर्भिक्ष काले का मतलब होता है अकाल के समय, और प्लेग काले का मतलब जो प्लेग नाम की महामारी फैली थी उस समय की बात है। तो दुर्भिक्ष काले प्लेग काले के अकाल के समय और प्लेग के समय च सा पीड़ित जनानाम कि उसने पीड़ित जनों की, मतलब जो पीड़ित लोग थे उनकी, अश्रांतम, अश्रांतम का मतलब होता है बिना थके हुए, और अविरतम का अर्थ होता है लगातार, कि दुर्भिक्ष काल यानी अकाल के समय, प्लेग काल यानी प्लेग के समय उसने पीड़ित लोगों की बिना थके लगातार सेवा सहायता की और सहायता सामग्री व्यवस्थाएं सर्वथा प्रयासम अकरोत्, और सहायता सामग्री की व्यवस्था भी सभी प्रकार से प्रयास किए, मतलब सभी लोगों को सहायता सामग्री मिल सके उसकी व्यवस्था भी उसने सभी प्रकार से की। महारोगी प्रसार काले, महामारी जब फैली थी तो उस महामारी फैलने के समय, महारोग का मतलब होता है महामारी और प्रसार काले का मतलब फैलने के समय, तो महामारी फैलने के समय सेवारता सा स्वयं असाध्य रोगेण ग्रसता, कि उस महामारी फैलने के समय सेवा करते हुए, सेवारता मतलब सेवा करते हुए, सा यानी वह स्वयं भी उस असाध्य रोग से ग्रसित हो गई थी, उस असाध्य रोग से पीड़ित हो गई थी। और सन अठारह सौ सत्तानवे एटीन नाइन्टी सेवन ईस्वी में तमे खिस्ताब्दे निधनम गता की, और उस असाध्य रोग से ग्रसित होने पर अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में मृत्यु को प्राप्त हो गई थी। ठीक है, फिर आगे देखिए, साहित्य रचनाया, साहित्य रचना अपि सावित्री महिते, कि सावित्री रचना साहित्य सॉरी साहित्य रचनाया अपि सावित्री महिते, कि साहित्य रचना में भी जो साहित्य रचनाया है उस साहित्य रचना में भी सावित्री यानी सावित्री का नाम बढ़ चढ़कर लिया जाता है। महीयते का मतलब होता है बढ़ चढ़कर, कि सावित्री जो है वो बढ़ चढ़कर थी साहित्य रचना में भी। तस्या काव्य संकलन है द्वय, उसका जो काव्य संकलन है, और द्वयम का अर्थ है तो दो, कि उसके दो काव्य संकलन हैं जिसमें काव्य फुले और सुबोध रत्नाकर, कि उसके दो काव्य संकलन हैं जिसमें काव्य फुले और सुबोध रत्नाकर, ये उसके दो काव्य संकलन हैं। भारत देशे महिलो उत्थानस्य गहनाव बोधाय सावित्री महोदया जीवन चरित अवश्यम अवधेयतम, कि भारत देश की महिलाओं के उत्थान के लिए भारत देश की जो महिला उत्थान है, यदि उसकी गहराई को अगर हमें समझना है तो हमें सावित्री महोदया के जीवन चरित्र का भी अध्ययन अवश्य करना चाहिए। मतलब सावित्री महोदय के जीवन चरित्र का अवश्य ही हमें अध्ययन करना चाहिए, जिससे हमें भारत की महिलाओं के उत्थान के बारे में जानकारी मिल सके। ठीक है फ्रेंड्स, इसी के साथ आपका ये चैप्टर कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर के साथ। Thank you, have a nice day.